एक्वाकल्चर इंडस्ट्री का बिजनेस सिर्फ डोमेस्टिक मार्केट को ही अपने टारगेट में नहीं रखता, बल्कि इंटरनेशनल मार्केट में भी इसकी अच्छी खासी पकड़ रहती है और कहीं ना कहीं एक्सपोर्ट मार्केट पर भी इसका फोकस ज़्यादा दिखाई देगा। चलिए बढ़ते हैं आज के टारगेट की ओर, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। waterbase लिमिटेड, इस कंपनी का primary business manufacturing and sale of shrimp feeds और shrimp एक्वाकल्चर में है, करीब 30 ईयर्स से। वैसे तो आप सभी को पता ही है shrimp के बारे में, इसको हिंदी में हम झींगा के नाम से भी जानते हैं। ये कंपनी जापान, यूरोप कॉन्टिनेंट और यूनाइटेड स्टेट्स जैसी कंट्रीज में एक्सपोर्ट करती है। 478 करोड़ की इस मार्केट कैप वाली कंपनी पर 1.21 करोड़ का डेट है, जबकि प्रीवियस ईयर इनके पास 40.2 करोड़ का फ्री कैश फ्लो अवेलेबल था, जो कि अब बढ़कर 50.5 करोड़ का हो गया। साथ ही आपको बताना चाहूँगा, लास्ट ईयर कंपनी पर 12 करोड़ की बोरोइंग्स थी, जो कि अब कम होकर सिर्फ 1.21 करोड़ की रह गई। क्वार्टर वन भी काफ़ी शानदार रहा, जहां पर कंपनी को 7.61 करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ। साथ ही सेल्स भी एकदम से काफ़ी बढ़ गई। सभी फंडामेंटल्स को समझकर हम इस कंपनी को ऑलमोस्ट डेट फ्री ही कंसिडर करेंगे। स्पोर्ट की बात करें तो 109 का दिखाई देता है। गिरावट के साथ मिनिमम कैपिटल स्ट्रेटजी का यूज कर इसको कंसिडर किया जा सकता है, लेकिन लॉन्ग रन में। इसका आर एस आई 44.89। वैसे तो स्टॉक अभी फियर जोन में ही है। बात करें 52 वीक रेंज की तो शेयर हाई 146 और लो 95.2 रहा। अगला क्वार्टर भी कंपनी अच्छा एक्सपेक्ट कर रही है। वैसे पहले हमने इस कंपनी को सिर्फ एक ही बार कवर किया था और डबल वन जीरो के लेवल से इसने अपने 52 वीक हाई को टच किया। प्रोमोटर्स की होल्डिंग एक साल में 67.12% से बढ़कर 68.85% की हो गई। एडुकेट होल्डिंग्स होने के साथ एक भी शेयर गिरवी नहीं है, तो ये दोनों ही पॉजिटिव पॉइंट हमें देखने को मिले। फ्यूचर में इस कंपनी के ग्रोथ और एक्सपेंड होने के चांसेस भी कहीं ज़्यादा दिखाई देते हैं। इस सेक्टर को अगर हम दूसरे सेक्टर्स की कंपनीज के साथ कंपैरिजन करें तो कंपटीशन कम दिखाई देगा इनके खुद के सेक्टर में। हमारा टारगेट ऐसे 5 कंपनीज को कवर करने का है लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव मैनर में। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो फिर कमेंट बॉक्स में पूछना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.